YouTube videos के लिए वायरल टैग और वायरल हैशटैग कहाँ से मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, आज मैं आपको वही बताने वाला हूँ। ये तो नहीं मैं कह सकता कि आपका जो video है वो वायरल हो जाएगा, पर एटलीस्ट आपके videos में जो व्यूज आने स्टार्ट हो जाएंगे उससे आपकी इनकम जो ऑलरेडी होती थी उससे ज़्यादा होने लग जाएगी। और इसमें आपको इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, मुश्किल से पाँच मिनट के अंदर आप ये चीज़ कर सकते हैं जो मैं आपको बताने वाला हूँ। ये सब जानने के लिए video को पूरा ज़रूर देखें। मैं हूं वेदांत और welcome है आपका Techno Vedant चैनल में। आज मैं आपको कुछ ऐसी वेबसाइट्स बताने वाला हूं जहां से आपके लिए ये सब करना बहुत इजी हो जाएगा। सबसे पहले हमारी जो वेबसाइट है उसका नाम है रैपिड टैग्स। यहाँ पे मैं अपना मेन कीवर्ड लिखूंगा जिसके ऊपर मैं अपना video बना रहा हूँ। मैंने लिखा YouTube viral tags, generate tags के ऊपर मैंने क्लिक करा और यहाँ पर आप देखेंगे पंद्रह इसने मुझे viral tags सर्च करके दे दिए और यहाँ पे आपको कॉपी का बटन दिख रहा है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है, नोटपैड में जाना है, यहाँ पे आप पेस्ट कर देंगे। बस ये जो कॉमा का साइन है इसको आपने थोड़ा सा ठीक करना है और उसके बाद वापस आपने इसी वेबसाइट में आना है, पेज को नीचे करेंगे और यहाँ पे आपको viral tags मिल रहे हैं, हैशटैग मिलेंगे जो हम अपने video की डिस्क्रिप्शन में ऐड करते हैं। अब यहाँ पे मैंने हैशटैग को भी सेव कर लिया। आप सब जानते हैं हैशटैग अगर videos में देंगे तो उससे भी आपको बेनिफिट मिलेगा, पर अगर आपको ये पता लग जाए कौन सा हैशटैग वायरल है तो वो तो सोने पे सुहागा होगा। अगर आप तीन हैशटैग भी देंगे तो भी चलेगा। यहाँ से आपने इस कॉमा को डिलीट कर देना है, पर अगर एक दो एक्स्ट्रा दे देंगे तो उससे आपका कोई नुकसान नहीं होगा। यहाँ से आपके पास कुछ टैग्स आ चुके हैं, कुछ हैशटैग आ चुके हैं। उसके बाद इसी पेज को थोड़ा सा और नीचे करेंगे तो यहाँ पे और इसने नो टैग्स निकाल के दिए, पर इनमें से कुछ टैग्स कॉमन होंगे जो ऊपर आप कॉपी कर चुके हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा डबल टैग्स ना जाए। अब इन viral tags के अलावा और भी टैग्स आपको मिलेंगे, क्योंकि अब मैं आपको दूसरी वेबसाइट बताने वाला हूँ। जितने भी मैं आपको टैग्स बता रहा हूँ उन सबको नोटपैड में सेव करें और जो कॉमन टैग्स हैं उनको आप लास्ट में डिलीट कर दें। ट्यून पॉकेट, ये है हमारी सेकंड वेबसाइट जहां से आप YouTube के टैग्स को जनरेट कर सकते हैं। मैंने अपना कीवर्ड लिखा YouTube viral tags और जनरेट टैग्स के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। कुछ ही सेकंड में आप देखेंगे इसने भी मुझे viral tags निकाल के दे दिए। कॉपी टू क्लिपबोर्ड का बटन है, इसको मैंने कॉपी करा, वापस मैं अपने नोटपैड में आ गया और उसके आगे मैंने इसे पेस्ट कर दिया। अब जो मैं तीसरी वेबसाइट बताने वाला हूँ वो पेड है, पर आप उसे फ्री में भी यूज कर सकते हो और उसके अंदर आपको ऑप्शन मिलेगी कंट्री सिलेक्ट करने की और लैंग्वेज सिलेक्ट करने की। थर्ड वेबसाइट है हमारी के पार्सर। आपको यहाँ पे टैग लिखना है, मैंने अपना मेन टैग लिख दिया YouTube viral tag. अब आपको किसके लिए चाहिए, Google, Google mobile, news, shopping. मैंने यहाँ से YouTube को सिलेक्ट करा। आप चाहे तो यहाँ से इसको और किसी पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं, साइट से इसे नीचे करके।
और कौन सी कंट्री पे आप टारगेट करना चाहते हैं, मैं यहाँ पे इंडिया लिखूंगा और उसके बाद यहाँ से आप अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर सकते हैं। हिंदी लैंग्वेज भी मिलेगी। ये सारी सेटिंग कंप्लीट करने के बाद स्टार्ट के ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे अभी सर्च स्टार्ट हो चुकी है और मेरे को यहाँ पे काफ़ी सारे टैग्स मिल गए हैं। टोटल अभी तक मुझे 28 टैग्स मिले हैं। यहाँ पे उसकी लिस्ट आ रही है। आप चाहे तो यहाँ से पेज को नेक्स्ट कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ से ही अपनी लिस्ट को एक्सटेंड कर सकते हैं। यहाँ से भी आप अपने टैग्स को कॉपी कर सकते हैं। कॉपी करके आप उसे नोटपैड में सेव करें, नहीं तो जो सेम टैग है उसको आप कॉपी बिल्कुल भी ना करें। आपने शायद कभी सोचा भी नहीं होगा कि एक video के लिए इतने सारे टैग्स, अगर YouTube ने टैग्स की ऑप्शन दे रखी है तो उसका बेनिफिट आपको कहीं ना कहीं ज़रूर मिलेगा। काफ़ी लोग यही कहते हैं और YouTube भी कहता है कि टैग्स अब इतना मैटर नहीं करते। अगर मैटर नहीं करते तो उसने अभी तक बॉक्स क्यों दे रखा है टैग्स को ऐड करने के लिए। अब चलते अपने थर्ड ऑप्शन की तरफ, जहां से आपको टैग्स मिलेंगे और वो आप में से हर कोई जानता है, पर काफी लोग उसको इग्नोर भी कर देते हैं। पर उससे पहले आपने अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। YouTube आपको खुद बताता है कि इस समय कौन-कौन सी ज्यादा सर्चेज हो रही है। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने YouTube viral tags लिखा, मेरे पास काफ़ी सारी लिस्ट आ चुकी है viral tags की। नीचे आपको रिपोर्ट की ऑप्शन मिल रही है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये वही सारे टैग्स है जो YouTube रिकमेंड करता है। यहाँ से इन्हें सिलेक्ट करें, कॉपी करें और यहाँ पे जाके आप इसे पेस्ट कर दें। इन सब के बाद आप कॉमा ज़रूर ऐड करें जो आपके काम के टैग्स हैं। अगर इसमें से आपके काम का टैग नहीं है तो उससे आप यहाँ से डिलीट कर दें। Last but not the least, अब जो लास्ट वेबसाइट बताने वाला हूँ वो भी पेड है, पर आप उसे फ्री में यूज कर सकते हैं। इतनी ज़्यादा डिटेल्स तो नहीं आएगी, पर आप एटलीस्ट टैग्स का तो यूज ज़रूर करें। यहाँ से मैंने YouTube को सिलेक्ट करा, YouTube viral tags जो मेरा कीवर्ड था वो टाइप करा, लैंग्वेज और कंट्री को सिलेक्ट करके मैंने सर्च के ऊपर क्लिक करा। अब यहाँ से मेरे पास सारी लिस्ट आ चुकी है कीवर्ड्स की, search volume, trend, CPC, competition. अगर मैं चाहूँ तो यहाँ से सिलेक्ट ऑल कर सकता हूँ, नहीं तो जो टैग मुझे चाहिए मैं उसको सिलेक्ट करके नीचे एक ऑप्शन आ रही है, यहाँ से मैं इसे एक्सपोर्ट कर सकता हूँ। अगर आपके पास ये पेड टूल की ऑप्शन नहीं है तो आप Google में जाके YouTube कीवर्ड्स लिखेंगे, यहाँ पे कीवर्ड टूल डॉट आई ओ ये वाली वेबसाइट है, इसमें क्लिक करेंगे और यहाँ से आप YouTube को सिलेक्ट करके सर्च कर सकते हैं। पर फ्री अकाउंट में शायद आपको ये वाली डिटेल्स ना मिले, पर एटलीस्ट आपको ऊपर के 10-15 टैग्स जरूर मिल जाएंगे। जितनी भी मैंने आपको वेबसाइट्स बताई है उनके नाम आप Google में सर्च करके इजीली आप उन्हें ओपन कर सकते हैं। ऐसे ही video के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।